हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं। अगला पॉलीमर है Phenol Formaldehyde Resin. Third type का कंडेंसेशन पॉलीमर है ये। Phenol and formaldehyde are monomer units हैं इसके। दो तरह के Phenol Formaldehyde Resin होते हैं। ये रिएक्शन देखो, फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड से कंबाइन होगा एसिड या बेस की प्रेजेंस में और एक इंटरमीडिएट कंपाउंड बना। ओके, यहाँ पर क्या हो गया, O H C H two O H, ये ortho hydroxy benzyl alcohol para position पर जुड़े तो para hydroxy benzyl alcohol intermediates बने। और ये इंटरमीडिएट्स अगर स्ट्रेट चेन पॉलीमर बनाते हैं तो उसको हम बोलते हैं novolac, linear polymer of phenol and formaldehyde. और क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर बनाते हैं तो इसको बोलते हैं बेकेलाइट। ओके, ये रिएक्शंस को मैं आपको डिटेल में बता रही हूँ, आगे नेक्स्ट पेज पर देखो। ये फिनॉल का फॉर्मूला लिखा C six H five O H, benzene first वाला फॉर्मूला देखो। बेंजीन रिंग में फाइव हाइड्रोजन्स हैं और एक ओ एच ग्रुप है। फॉर्मल्डिहाइड का क्या फॉर्मूला है, एच सी एच ओ, जिसको हम लिख सकते हैं सी एच टू ओ। ये C H two O group जाकर जुड़ा हाइड्रोजन ऑर्थो पोजीशन पर, क्या हो गया, C six H five O H में C H two O H add हो गया। Okay, ortho hydroxy benzyl alcohol बना। सेकंड स्टेप में ये जो दोनों बेंजाइल अल्कोहल है इसमें से H two O molecule eliminate हो जाएगा। इस तरह से ये आपस में जोड़कर क्या बना लेंगे, स्ट्रेट चेन पॉलीमर, जिसको हम बोल रहे हैं नोवोलेक। और जब बेकेलाइट बनेगा, स्टूडेंट्स को ये रिएक्शन समझ में आती नहीं है, इसलिए मैंने इतना डिटेल में लिखा हुआ है, बट ये एग्ज़ाम में कोई पूछने वाला नहीं है। समझ में आए तो ठीक है, नहीं तो नहीं भी आए तो चलेगा। हम सिर्फ इतना याद कर सकते हैं कि फिनॉल एंड फॉर्मल्डिहाइड से मिलकर क्या बना, बेकेलाइट। अगर आपको डिटेल में देखना है तो मैंने ये रिएक्शन बताई है। ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजाइल अल्कोहल लिखा एक, और दूसरा क्या लिखा नीचे, पैरा हाइड्रोक्सी बेंजाइल अल्कोहल। ये आपस में कंबाइन होंगे, रेड बॉक्स बनाए हुए हैं, एच टू ओ सेपरेट हो जाएगा और क्या बनेगा, बेकेलाइट का स्मॉलेस्ट फॉर्मूला है पॉलीमर बेकेलाइट का। ओके, ये आपको ये पेज नोट्स में नहीं लिखना है, अगर आपकी इच्छा हो तो लिख सकते हो, बट कंपलसरी नहीं है। इस तरह से फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड से क्या बने, नोवोलेक एंड बेकेलाइट। नोवोलेक का यूज़ होता है पेंट बनाने में। नेरोलेक, नेरोलेक पेंट का नाम हमने सुना है। नेरोलेक किससे लिया हुआ है, नोवोलेक से ही लिया हुआ है। ओके, और बेकेलाइट का यूज़ क्या है, इलेक्ट्रिक स्विच बनाने में, यूटेंसिल्स बनाने में। ओके, नेक्स्ट हम आते हैं मेलामाइन फॉर्मेल्डिहाइड पॉलीमर पर। अंडरलाइन किया हुआ है मैंने, इसका मेन यूज़ क्या है? अनब्रेकेबल क्रॉकरी बनाने में। मेलामाइन और फॉर्मेल्डिहाइड के पॉलीमराइजेशन से एक इंटरमीडिएट कंपाउंड बना, फिर से फॉर्मेल्डिहाइड जुड़ा है यहाँ पर, और फिर उसके पॉलीमराइजेशन से क्या बनेगा? मेलामाइन पॉलीमर। ओके, मोनोमर्स के नेम कंपलसरी है, बहुत बड़े फॉर्मूले लग रहे हैं तो आप याद नहीं करें फॉर्मूला, रिएक्शन तो भी चल जाएगा। क्यों? क्योंकि ये वाला चैप्टर हमारा कैसा है? ऑब्जेक्टिव चैप्टर है। ओके, नेक्स्ट हम आते हैं नेचुरल रबर पर। नेचुरल रबर जो रबर ट्री से मिलती है, रबर ट्रीज का क्या करते हैं? लैटेक्स निकाल लेते हैं और उससे फिर क्या बनाते हैं? नेचुरल रबर। ये एक लीनियर पॉलीमर है किसका? आइसोप्रीन का। Monomer unit is isoprene, two methyl butadiene. Last वाली रिएक्शन देखो, सेकंड पोजीशन पर मिथाइल ग्रुप है, फोर कार्बन्स की चेन है, फर्स्ट और थर्ड पोजीशन पर दो डबल बॉन्ड है, इसलिए नाम क्या हो गया? आइसोप्रीन का chemical name two methyl butadiene और ब्यूटा वन थ्री डाइइन भी बोलते हैं। ये पॉलीमराइज होगा और क्या बनाएगा? पॉली आइसोप्रीन, जिसका दूसरा नाम क्या है? नेचुरल रबर। ओके, अब नेचुरल रबर के बाद नेक्स्ट हम आते हैं वल्केनाइज्ड रबर पर। वल्केनाइज्ड रबर क्यों बनाया? क्योंकि नेचुरल रबर लो टेम्परेचर पर ब्रिटल हो जाता है, मीन्स इसकी इलास्टिसिटी खत्म हो जाती है। हाई टेम्परेचर पर ये इलास्टिक होगा, बट लो टेम्परेचर पर इलास्टिसिटी कम हो जाती है। और इसको इंक्रीज करने के लिए natural rubber is heated with sulphur, sulphur के साथ हीट करते हैं तो नेचुरल रबर की जो पॉलीमर चेन्स हैं उसके बीच में सल्फर बॉन्ड बनाता है और उसकी स्ट्रेचेबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। ओके, प्रोसेस को हम बोलते हैं वल्केनाइजेशन। जब natural rubber is heated with sulphur at about 100 degree Celsius, process is known as vulcanization और वल्केनाइजेशन ऑफ रबर। इससे रबर की इलास्टिसिटी इंक्रीज होगी। इसका यूज होता है टायर्स बनाने में। नेक्स्ट हम आते हैं सिंथेटिक रबर पर। सिंथेटिक रबर पर फर्स्ट एग्जांपल है नियोप्रीन।
नियोप्रीन किसका पॉलीमर है? पॉलीक्लोरोप्रीन बोल रहे हैं, means it is the polymer of chloroprene. Isoprene और क्लोरोप्रीन में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। आइसोप्रीन में थर्ड पोजीशन पर मिथाइल ग्रुप था, यहाँ थर्ड पोजीशन पर three chloro but one three diene, ये क्या है? क्लोरोप्रीन का फॉर्मूला। पॉलीमराइज होगा तो क्या बन जाएगा? नियोप्रीन। ओके, इसका मेन यूज है कन्वेयर बेल्ट बनाने में, ऑयल गास्केट बनाने में, ये आपको लर्न करना है। Next polymer, next rubber is Buna N. Buna N का एक और नाम है A B R, acrylonitrile butadiene rubber. It is a copolymer. Copolymer है मीन्स दो डिफरेंट मोनोमर यूनिट्स हैं। First monomer unit is one three butadiene, इसलिए हम इसको बोल रहे हैं buna, buna for butadiene and acrylonitrile, इन दोनों का पॉलीमर है। ये दोनों आपस में कंबाइन होकर क्या बनाएंगे? ब्यूना एन। ओके, तो ये हमारी क्या हुई? Neoprene and Buna N are synthetic rubbers. अब नेक्स्ट लास्ट हम आते हैं बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स पर। बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स सिर्फ दो ही हैं, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़ना है। इनके नाम और यूजेज पूछ सकते हैं। जो इजीली एटमॉस्फेयर में हम बोलें कि रबर वगैरह जो है वो पॉल्यूशन कर सकती है, बट ये डिग्रेड हो जाते हैं, इसलिए ज़्यादा यूज़फुल है। First is P H B V. P H B V short form है poly beta hydroxy co beta hydroxy valerate, ये इसका फुल फॉर्म हुआ। Okay, short form full form फिर से याद रखना है। Monomer units are three hydroxy butanoic acid and three hydroxy pentanoic acid, इसलिए poly buta hydroxy के पी एच बी वी बनेगा इन दोनों के कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन से। इसका मेन यूज है कैप्सूल्स बनाने में। जो मेडिसिन्स हम खाते हैं उसके आउटर कवरिंग किसकी बनी होती है? पी एच बी वी की। Okay, next biodegradable polymer is nylon two, nylon six और नाइलॉन टू सिक्स भी बोलते हैं इसको। ये पॉलीमर है ग्लाइसिन और अल्फा एमिनो कैप्रोइक एसिड का। ग्लाइसिन और कैप्रोइक एसिड, ग्लाइसिन में नंबर ऑफ कार्बन एटम्स टू हैं, एमिनो कैप्रोइक एसिड में कार्बन एटम्स फाइव हैं, इसलिए हम इसको बोल रहे हैं नाइलॉन टू सिक्स। ओके, And next last biodegradable polymer is poly poly. Poly poly इसलिए कि ये पॉलीमर है glycolic acid, polyglycolic acid and polylactic acid भी बोलते हैं इसको। और इसका दूसरा नाम है डेक्स्ट्रॉन। और मेन यूज़ क्या है इस पॉलीमर का, जब स्टिचिंग होती है ऑपरेशन के समय तो जो थ्रेड होता है वो बना होता है पॉली पॉली का। ओके, ये हुए हमारे सारे पॉलीमर्स, कंप्लीट हो गया चैप्टर। अब आपको लास्ट में एक काम करना है, एक टेबल बनानी है जिसमें आप name of polymer, name of monomer ये सब लिखेंगे। टेबल के मेन पॉइंट्स मैं आपको नोट्स में दे दूंगी कि किस किस पॉइंट पर एक टेबल बनानी है, जिससे क्या होगा पूरे पॉलीमर्स एक साथ एक पेज पर आ जाएंगे। आपके जो मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, नेम ऑफ पॉलीमर लिखेंगे, type of polymer, then name of monomer, formula of monomer और उसका मेन यूज। इस तरह से पूरे चैप्टर की एक टेबल बना लेंगे। ठीक है, ये बहुत छोटा सा चैप्टर था, कंप्लीट हो गया। इसको अच्छे से लर्न करना है और इस पर बेस्ड जो असाइनमेंट मैं आपको ट्यूसडे को देने वाली हूँ, उस असाइनमेंट को पहले लर्न करके बिना देखे टेस्ट देंगे, फिर मेरे पास सबमिट करेंगे। Okay, thank you students.